नबे के दसक में कस्मीरी पंडितों पर बनी जो कस्मीर फाइल फिल्म से है वो पुरे देश में चर्चा का विश्य बनी हुई है और ऐसा ही एक नबे के दसक में उत्राखंड आंदोलन के लिए वी एक लड़ाई लड़ी गई थी जहां पर कई उत्राखंड के लोग सहीद प्रद्द्ध के लिए और बात करते हैं उत्राखंड आंदोलन फाइल्स की तो तैयारी के अगर मैं बात करूं तो 16 मार्च को मैंने इस फिल्म का जो टाइटल है और जो सार है सिनॉपसिस जिसको में इंगलीश में कहते हैं वो रेइस्टर कर दिया है और बाकी प्रोडुक अब इसक अभी कब तक पूरा खाका इस फिल्म का तैयार हो जाएगा कब तक लगता है आपको कि कब तक आप इसको परदे पर ले आएंगे मैं एक उचित तारीक तो नहीं बता पाऊँगा लेकिन परियास यही रहेगा कि 2024 तक यह फिल्म जो है आप सभी के सामने पेश हो और सिनेमा होलो के परदों पे उतर जाए अबिषिक थोड़ा अपने बारे में बताईए कि आप क्या करते हैं किस प्रकार आपका क्यूं आप चाहते हैं कि उत्रा खंड अंधुलन पर भी उत्रा खंड फाइल्स फिल्म बने जी सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहूँगा कि हम उतरा खंड के रहने वाला है बच्ट刚 हमारा यही बीता है पैदा इस हम यही के हैं और मैं देख रहा हूँ कि उतरा खंड से जो हमारा युवा है मोचली वो यहां JOHN DO वहा से अपने बारे में से और में बढता दू कर रहा हूं और से पहले उसके किलास में था मैं तभ से मैं पूरी दुनिया टक काहनिया पाऊंगा झाल से तो यही मेरी कोशिश है अपने बताया कि अच्छे कुमार ने भी आपका वीडियो सेयर किया था क्या था हूँ जी मैं आपको बजाए दूज़ार पंदरश से मैंने रैप की शुरूआत करी थी रैप सिर्फ मैं एंटरेटेन करने के लिए नहीं करता था उसके साथ मैं समाज को अवेर करने के लिए भी रैम मैंने शुरू किया था तो 2017 में मैंने सबसे पहला रैप किया था समाच के लिए स्वच भारत अब्यान के उपर मैंने वह रैप बनाया था और अक्षय कुमार ने वह गाना जब देखा तो उनको काफी पसंद आया और इन्होंने वह गाना अ आज उत्राखन आंदोलन फाइल्स की तैयारी है और पूरा देश जागरूख होने वाला है कि उत्राखन के अंदर हुआ क्या था उत्राखन का इतिहास क्या है यह अमार साथ दोन के अभिशेक भड़ थे जो कि जल्द ही उत्राखन फाइल नाम से उत्राखन आंदोलन पर एक फिल्म बनाने जा रहे हैं और इनका कहना है कि 2024 तक यह उत्रकंड अंदुलन की इस पूरी मूवी को परदे पर लियाएंगे विपिन देगी इटी भारत देरादून